क्या वर्कम बाक टो मैं चैनल वेकोपेंड ब्यूटी कर ली मैं हूँ अपकी दोस्त अनीता और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक लिप और चीक टिंट यह वह एक इंडियन ब्रैंड है और यह बहुत अरा पॉपलर हो रहा है क्योंकि यह अपन आपके सामने जो है वह वान वान वीडियो लेक्टिया हूंगी तो आज का जो प्रोड़क्त है वह लिप और चीक टिंट है और जो मैंने वर्जन लिया है वह है और जेख चीक टिंट इसमें आए थिंग तरी वर्जन आते है एक बीट रूट वाला है एक और है तो मैंने चो लिया है वो और लिया है so look at the packaging it is very orange kind of packaging so the packaging is very good outer packaging जो है वो एक ऐसे इतने बड़े जो box में आती है प्राइस का वो 7.99 रूपीस है that is too costly मतलब बहुत ज्यादा 15 gram का हमें प्रोडक्ट मिल जाता है but still it is very high on price so all the ingredients जो है वो यहां पर mention किये गए है और ingredients में जो है वो इनके बहुत ही और्गानिक सारे प्रोडक्ट है जैते ग्रेप सीड होई है शिया बटर है vegetarian glycerin है cocoa butter है this is all the ingredients मतलब बहुत सारे ingredients जो है वो यहां पर दिये गए है और भी पहुत सारे ingredients है जो यहां पर दिये गए है मैं पूरी list नहीं पढ़ी तो इनर वानी packaging जो है वो कुछ इस तरह की है and you can see बहुती beautiful सी packaging है आप इससे एते निकाल सकती है so the inner packaging जो है वो कुछ इस तरह के जार में आती है यह एक plastic के जार है मैंने जो है एक glass jar expect किया था इतना महेंगा product है तो इसलिए मैंने सुझा था कि शायर जे glass jar होगा anyways but यह packaging है अभी मैं दिखा देती हूं कि कैसे यह product pack होके आता है so इस तरह से open होता है और this is the product यह एक red color का product लग रहा है but जैसे आप इससे apply करते हूं तो यह एक orange color का ही product होता है so अभी मैं आपको swatch दिखा देती हूं look at the swatch this is very pigmented अभी मैं आपको face wash दिखा देती हूं all my time I'm waiting you to answer the phone nothing seems to happen but the last search is gone I hope some way your voice promises less and does more but still my pillows on the floor anyone can यह वाल जो product है अगर आप बहुत ही natural sa glow अपने face पर जाते हैं अपने lips पर then you can dry this lip and cheek tint this is the best lip and cheek tint और अगर आप college गए रहे हैं then this is a boon for you guys you can dry this out so यह वहला जो lip and cheek tint है वह बहुत ही बढ़िया है मतलब यह हमारे lips को जो है वो dry out नहीं करता है अगर आपके lips jacked है यह पोज़र ड्राय है तो इनके लिए यह perfect है क्योंकि यह हमारे lips को hydrated रखता है और इन्हें moisturize रखता है कापी लंबे समय तक so the staying power is not more than 3 to 4 hour so 3 और 4 hour के बीच बीच हमारे lips से और cheek से खतम हो जाता है vanish हो जाता है so staying power is not that much great और मैं lip and cheek tint की यह वाली जो quality होती है वो जादा expect भी नहीं करती हूं क्योंकि यह एक balm की तरह आते हैं और balm जो है वो easily जो है वो निकल जाती है smell is also great it is same as oranges fragrance जो fragrance जो है वो बिलकुल orange की तरह है only thing that I did not like about this product की इसका जो price है वो बहुत जादा है है 800 जो है वो बहुत जादा है इसका प्राइस क्योंकि यह जो product है बिलकुल वैसे काम करता है जैसे दूसरे जो lip and cheek tint होते हैं मतलब staying power जो है वो बहुत जादा हाई नहीं है जैसे 6 और 7 आर तक तो बिलकुल stain नहीं करता है तो मतलब 800 का product है 15 ग्राम को हमें product मिलता है बट स्टेल जी product जो है वो बहुत हाई है price में ऐसे product जो है हमें इससे भी कम price में मिल जाएंगे बट अगर आपको organic product चाहिए तो definitely you can try this इस में paraben नहीं है और animals बे बिल्कुट आई नहीं किया गया है chemicals नहीं है so that's why this product is awesome so अगर आप organic के बजाए दूसरे product लेना जाते है तो definitely आप रो ट्राइब कर सकते हैं but अगर आप जो है वो organic के और जाना जाते है तो definitely you can try this one और जो lip and cheek tint है वो हमारे lips को और cheeks को color देने के इलावा बहुत अच्छा सा glow दे रहता है मतलब बिल्कुल natural सा glow जो है वो हमारे base भी आजाता है and you can see that how beautiful it is looking on me so if you have a dusky skin tone then definitely you can try this one और और सारे लोग जो है वो beetroot ही use कर रहे थे तो इसलिए मैंने सूचा कि क्यों ना orange वाला जो version है वो लिया जाए so this is for now till next video I love you bye and take care कर दो कर दो है